नमस्कार मित्रों, Vidya Bharti YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं Kamlesh Chaurasia from Jwala Devi inter college civil lines. मैं क्लास टेंथ का मैथमेटिक्स का मॉडल पेपर लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूं, जो कि आपको सौ परसेंट मार्क्स गेन करने में सहायक होगा। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं स्क्रीन पर मॉडल पेपर दिया हुआ है। अब आपके इस वर्ष जो आपका क्लास टेंथ का बोर्ड का एग्जाम है उसमें मैथ में दो प्रकार के खंड रहेंगे। पहला खंड क रहेगा, दूसरा खंड ख। खंड का में आपको 20 प्रश्न बहुविकल्पी के रूप में दिए जाएंगे और खंड ख में आपके अति लघु उत्तरीय रहेंगे, जिसको शॉर्ट आंसर टाइप, लघु उत्तरीय तथा विस्तृत उत्तरीय प्रश्न रहेंगे, जो कि इस प्रकार हैं। ध्यान देंगे यहाँ पे। पहले जो खंड क है, खंड अ है, इसमें बहुविकल्पी प्रश्न दिए हुए हैं। इस बहुविकल्पी प्रश्न में पहला क्वेश्चन दिया है, दो धन पूर्णांकों ए और बी के लिए यदि A equal to B Q plus R हो, तो ऑप्शन इसमें दिया गया है कि R is greater than zero less than B, R is greater than one less than B. तो जैसा कि हम जानते हैं फर्स्ट चैप्टर में यूक्लिड डिवीजन थ्योरम है, जिसमें आपको दिया है फर्स्ट थ्योरम जो कि रियल नंबर से है, जिसमें यूक्लिड डिवीजन थ्योरम में दिया है कि दो धन पूर्णांकों दो धन पूर्णांकों धन पूर्णांक दो धन पूर्णांकों ए और बी के लिए, ए और बी के लिए, ए और बी के लिए अगर A is divided by B, तो आप जानते हैं कि A is divided by B, तो हमको जो प्राप्त होता है quotient and remainder. According to division theorem, भाज्य इक्वल टू होता है, भाज्य इक्वल टू भाजक गुणे भागफल धन शेषफल होता है। यहाँ देख रहे हो कि भाज्य आपका ये है, भाजक भाज्य, भाजक आपका b है into q plus remainder r है। तो आप जानते हो कि जो रिमाइंडर हमेशा क्या होता है, भाजक से छोटा होता है और वो जीरो से बड़ा और जीरो के इक्वल होता है। तो इस तरह से देखेंगे कि यूक्लिड डिवीजन थ्योरम के अनुसार जो आपका ऑप्शन सही होना चाहिए, आपका एसएम डी सही होगा। क्योंकि आप जैसे कोई भी जैसे ए की जगह पे आपने ले लिया नाइन और उसमें डिवाइड किया फाइव से, तो फाइव वन जा क्वोशेंट हो गया और रिमाइंडर आपका हो गया फोर। तो आप देख रहे हैं कि जो रिमाइंडर फोर आ रहा है, रिमाइंडर फोर आ रहा है वो फाइव से लेस है और जीरो से ग्रेटर, माने रिमाइंडर जो आ सकता है जीरो तक आ सकता है। इसमें जो रिमाइंडर फाइव से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आपका आ सकता है, वो डिपेंड करता है भाज्य पर, भाज्य क्या है, तो रिमाइंडर आ सकता है आपका आर इक्वल टू जीरो आ सकता है, वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है। तो रिमाइंडर फाइव से लेस आएगा और जीरो तक, पर zero one two three four में से कोई भी आ सकता है। इस तरह से देखेंगे जो ऑप्शन नंबर पहले क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो सही है डी। उसी प्रकार से दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या परिमेय है। तो जैसा कि हम जानते हैं परिमेय का मतलब ऐसी संख्या है जो पी बाई क्यू के रूप में लिखे जा सके। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, परिमेय की बात कर रहे थे हम, है ना। परिमेय क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या परिमेय है। जैसा कि आप जानते हैं परिमेय का मतलब होता है परिमेय संख्या क्या है, परिमेय माने सभी जो पूर्णांक होते हैं वो परिमेय होते हैं, सभी पूर्णांक परिमेय होते हैं और सभी नेचुरल नंबर पूर्णांक होते हैं। सभी प्राकृतिक संख्या क्या होती है, परिमाण होता है। सभी प्राकृतिक संख्या परिमाण होती है, पूर्णांक होती है। सभी प्राकृतिक संख्या पूर्णांक होती है, सभी पूर्णांक परिमेय होते हैं। तो हमेशा ध्यान दीजिएगा, किसी पूर्णांक में, आ, किसी परिमेय में अपरिमेय को जोड़ने पर, अपरिमेय को जोड़ने पर हमेशा ही एक अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है, अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है। जैसा कि ऑप्शन में देख रहे हैं आप, निम्न से कौन सी संख्या परिमेय है। देखो इसमें ए आपका परिमेय है अपरिमेय है, तो जोड़ेंगे तो अपरिमेय ही प्राप्त होगा, अर्थात ये अपरिमेय है। अंडर रूट सेवन क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। और अंडर रूट एट की बात करेंगे तो अंडर रूट एट भी एक अपरिमेय संख्या है। और आप देखो सिक्स रूट फाइव है, बाईस रूट फाइव है, तो इसको इक्वल टू सिक्स हल करेंगे तो सिक्स आएगा, जिसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में ले सकते हैं। तो ये आपका जो ऑप्शन है डी, जो आपका ऑप्शन डी है, इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, इसीलिए यह ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही है। ये एक परिमेय संख्या है, ऑप्शन डी। इसी तरह से देखो, एक त्रिज्यखंड के अंदर बने त्रिभुज के क्षेत्रफल का मान क्या होगा जबकि वृत्त की त्रिज्या और केंद्रीय कोण थीटा है। ये आपका वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल का क्वेश्चन है, जिसमें आप जानते हैं जिसमें त्रिज्यखंड, जिसमें त्रिज्यखंड क्या होता है, त्रिज्यखंड का मतलब होता है दो त्रिज्याओं और उसके मध्य जो चाप होता है से घिरे क्षेत्र को त्रिज्यखंड कहते हैं। अब इस त्रिज्यखंड के अंदर एक त्रिभुज बनाया सकता है। इस त्रिज्यखंड का कोण थीटा दिया है, गिवन है। तो हमें कह रहा है कि इस त्रिज्यखंड के अंदर, त्रिज्यखंड के अंदर बने त्रिभुज के क्षेत्रफल का मान क्या होगा जिसका कोण थीटा है। देखो ऐसे हम इस पर अगर परपेंडिकुलर खींच दें, मान लीजिए आपका ओ ए बी है त्रिज्यखंड, अब इस पर परपेंडिकुलर खींचेंगे तो मान लीजिए परपेंडिकुलर बी एम खींच दिया, तो ध्यान दो, आप जानते हो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल इक्वल टू होगा वन बाई टू इंटू आधार ओ ए, आधार ओ ए लिया। हमेशा ध्यान दिया जाता है जब त्रिभुज के क्षेत्रफल निकालना होता है, जिसको आधार लेते हैं उसके सामने वाले शीर्ष से उस पर, उसके सामने वाले शीर्ष से उसकी ऊंचाई लेते हैं। तो देखो आधार ओ ए हो गया, ऊंचाई क्या हो गई, बी एम हो गई। तो अब सबसे पहले हमको बी एम निकालना पड़ेगा। ओ ए माने आपके जो ओ ए आपका है वृत्त का, वृत्त की त्रिज्या है, ओ ए इक्वल टू are. अगर ओ ए की बात करें तो वृत्त की त्रिज्या आर है। अब देखो जैसे आप बात करोगे ओ एम की, तो हम जानते हैं इस त्रिभुज ओ बी एम में आ, लोगे साइन थीटा तो इक्वल टू हो जाएगा, साइन थीटा लेते हो तो इक्वल टू होगा साइन थीटा, थीटा के सामने भुजा लंब होती है तो बी एम हो जाएगा बाई थीटा से थीटा बनाने वाले दो आपके लाइन सेगमेंट होते हैं, एक तो ओ बी हो गया, दूसरा ओ एम हो गया। तो उसमें से एक होता है जो 90 ए आपका 90 है, तो इसके सामने की जो साइड होगी वो क्या होगी, आ, इसके सामने की साइड हो जाएगी आपकी हाइपोटेन्यूज हो जाएगी। तो साइन थीटा इक्वल टू होता है, थीटा के सामने भुजा हमेशा क्या होती है, लंब होती है, परपेंडिकुलर होता है। तो बी एम परपेंडिकुलर हो गया और ओ बी क्या हो गया आपका हाइपोटेन्यूज हो गया, तो ओ बी लिखेंगे। साइन थीटा इक्वल टू आप लिखोगे sine theta equal to B M है, बी एम बी एम ही रहेगा, बाई ओ बी रेडियस है तो आर हो जाएगा। इस तरह देखेंगे तो बी एम इक्वल टू हो गया R sine theta, B M equal to क्या हो गया R sine theta, B M equal to R sine theta हो गया। देखो B M equal to B M equal to हो गया आर साइन थीटा। तो अभी देखो triangle, area of triangle O A B equal to होगा one by two O A, O A equal to R into B M equal to into B M आपका है R sine theta equal to क्या हो गया one by two R square sine theta. तो देखो यहाँ पे जो आ, आपका जो त्रिज्यखंड माने त्रिज्यखंड ओ ए बी आपका त्रिज्यखंड यही है, दो रेडियस के बीच और एक चाप ए बी के बीच घिरा हुआ है। इसके अंदर जो ट्रायंगल बन रहा है ओ ए बी उसका एरिया आ रहा है one by two R square sine theta, one by two R square theta, अर्थात इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। इसी तरह से अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी त्रिभुज में कह रहा है किसी त्रिभुज में त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से तीसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा दूसरी भुजा को समद्विभाग करती है, चार भागों में बांटती है, पांच समान भागों में बांटती है, समद्विभाग करती है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आपके त्रिभुज में थेल्स प्रमेय है। थेल्स प्रमेय कहता है किसी भी त्रिभुज की किसी भुजा के समांतर खींची गई रेखा अन्य दोनों भुजाओं को समान अनुपात में बांटती है। तो यहाँ पे उसी से संबंधित एक क्वेश्चन है, तो ध्यान देंगे, उससे संबंधित क्वेश्चन है, आप यहाँ पे उसी से संबंधित क्वेश्चन है, थेल्स प्रमेय संबंधित क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर में दिया है, जैसा कि मैंने बताया, इसने दिया है कि किसी त्रिभुज में एक ही भुजा के मध्य बिंदु से, आपका त्रिभुज ऐसे दिया है एबीसी, त्रिभुज एबीसी, एबी के मध्य बिंदु, एबी का मध्य बिंदु पी, एबी के मध्य बिंदु पी से तीसरी भुजा के समांतर, तीसरी भुजा आपकी बीसी है, इसके समांतर खींची गई रेखा पीक्यू है। एबी के मध्य बिंदु पी से बीसी के समांतर खींची गई रेखा पीक्यू है, तो कह रहा है कि दूसरी भुजा को किस, दूसरी भुजा एसी को किस अनुपात में या जो पी से जाने वाली बीसी की समांतर रेखा है अर्थात क्यू किस अनुपात में काटती है। तो जैसा कि आप जानते हैं थेल्स प्रमेय से, अगर बीसी समांतर पीक्यू है, बीसी समांतर पीक्यू है, तो आप जानते हो थेल्स प्रमेय से किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा अन्य दोनों भुजाओं को समानुपात में बांटती है। तो आपका बीसी समांतर पीक्यू है तो आप लिखोगे this imply that A P by P B equal to होता है A Q by Q C. जैसा कि पी ए पी का, पी ए बी का मध्य बिंदु है, अर्थात आपको दिया है A P equal to P B given है, A P equal to P B given है। तो अगर A P equal to P B given है तो A P by P B equal to हो जाएगा वन। तो यहाँ वन इक्वल टू क्या हो गया A Q by Q C, इसका मतलब हो गया क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ए क्यू बराबर हो गया क्यू सी, इसका मतलब क्यू क्या हो गया ए सी का मध्य बिंदु हुआ। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो आपका पी से ए बी के मध्य बिंदु पी से जाने वाली रेखा दूसरी भुजा को, दूसरी भुजा को क्या करती है, समद्विभाजित करती है, क्यू बराबर क्यू सी। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, डी। इसी प्रकार से पांचवें क्वेश्चन पाएंगे तो पांचवें क्वेश्चन आपका देखेंगे त्रिभुज का ही क्वेश्चन है। अगर देखो, अगर आपको ऑप्शनल सभी क्वेश्चन करने हैं तो हमें सभी चैप्टर के सारे फार्मूले तैयार होने चाहिए, प्लस सारे थ्योरम के स्टेटमेंट पूरी तरह से तैयार होने चाहिए। मतलब कहने का तात्पर्य जितनी भी, जितने भी नियम है सारे चैप्टर के आपको तैयार रहेंगे तभी ऑप्शनल क्वेश्चन कर पाओगे। तो आपको जैसा कि ये थेल्स प्रमेय से संबंधित क्वेश्चन था, अब इसी तरह से देखेंगे आपके क्वेश्चन नंबर इसमें है आपका एक प्रमेय है, उसमें कुछ त्रिभुज में एक प्रमेय है जिसमें कहता है कि, कि अगर दो त्रिभुज समरूप है तो उनकी संगत भुजाओं के, अगर दो त्रिभुज समरूप है तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। तो ध्यान देंगे, देखो इसमें दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं में तीन संबंध चार का अनुपात है। जैसे आपको त्रिभुज एबीसी दिया है, आपको दिया है त्रिभुज एबीसी, ऐसा दिया है त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज पीक्यूआर दो समरूप त्रिभुज हैं। त्रिभुज एबीसी और दो त्रिभुज पीक्यूआर दो समरूप त्रिभुज हैं। तो त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात, यहाँ पे परिमाप का दिया है, तो इसमें दिया है दो त्रिभुज समरूप हैं, दो त्रिभुज समरूप हैं, दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाओं में तीन संबंधित चार का अनुपात है, तो उनकी उनकी परिमापों का अनुपात क्या होगा। तो देखो, जैसा कि हम जानते हैं कि अगर दो त्रिभुज समरूप हैं, त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर, तो क्या होता है कि ए बी बाई, यदि क्योंकि समरूप दिया है, त्रिभुज एबीसी और पी क्यू आर समरूप हैं, तो A B by P Q बराबर B C by Q R equal to C A by P R equal to होता है A B plus B C plus C A by P Q plus Q R plus P R. कहने का तात्पर्य, अगर तीन अनुपात बराबर है, जैसे one by two equal to two by four equal to three by six, तो इनके परिमापों का अनुपात भी वही होता है टू प्लस फोर प्लस सिक्स। देखो इसका अनुपात वन बाई टू है, तो इसका अनुपात वन बाई टू है, इसका भी अनुपात वन बाई टू है, तो इनके परिमापों का अनुपात सिक्स बाई, देखो इसका ऐड करेंगे तो सिक्स बाई कितना आएगा, ट्वेल्व, वही आएगा। तो त्रिभुज एबीसी में अर्थात इसके परिमापों का अनुपात वही होगा जो भुजाओं का अनुपात होगा, संगत भुजाओं का अनुपात। ये थ्री बाई फोर है, ये भी थ्री बाई फोर है, ये भी थ्री बाई फोर है, तो निश्चित रूप से इनके परिमापों का अनुपात भी थ्री बाई फोर आएगा, क्योंकि three plus three plus three by क्या आएगा, four plus four plus four equal to nine by twelve. तो देखोगे थ्री थ्री जा फोर। अब देखोगे, देखो जो संगत भुजाओं का अनुपात है वही परिमापों का अनुपात होगा, माने इनके सभी का योग का अनुपात भी होगा। तो देखेंगे three by four, three by four हो गया, ठीक है। तो जो संगत भुजाओं के बीच अनुपात है वही परिमापों के अनुपात भी होंगे। आते हैं हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला है, जैसा कि आपके टेंथ क्लास में एक चैप्टर है द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण का व्यापक रूप होता है, द्विघात समीकरण का व्यापक रूप होता है A X square plus B X plus C equal to zero. उसी फॉर्म में द्विघात समीकरण दिया है, किसके बारे में निम्न कथनों पर विचार करेंगे। करा गए दिए गए समीकरण का विकर्ण शून्य से कम है। इसमें अगर आपका द्विघात समीकरण होता है तो इसका विव्यक्तिकर होता है, जिसको कैपिटल डी से डिनोट करते हैं, उसका विव्यक्तिकर होता है डी इक्वल टू, विव्यक्तिकर डी इक्वल टू होता है B square, B square minus four A C, B square minus four A C, B square minus four A C four A C. तो ध्यान दें कि D square D equal to B square minus four A C. तो इसमें यही कह रहा है कि जो व्यक्त कर आपको दिया है two x square minus four x plus three equal to zero दिया है। तो इसमें अगर इसकी तुलना करोगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में तुलना करोगे कोएफिशिएंट से, तो a equal to two, b equal to x का कोएफिशिएंट क्या है, b equal to minus four, c equal to three. तो डी इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, b का मतलब कितना, माइनस फोर का स्क्वायर माइनस फोर ए कितना है two into three equal to क्या आ गया sixteen minus twelve, sixteen minus twelve. तो क्या आ गया आपका पॉजिटिव आ गया। पॉजिटिव का मतलब है, पॉजिटिव का मतलब है कि ये आपका जीरो से बड़ा आ गया, जीरो से बड़ा। देखो समीकरण का विकल्प शून्य है, समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है, समीकरण के मूल वास्तविक हैं। अगर d का मान जीरो से अधिक आ जाए माने पॉजिटिव आ जाए तो समीकरण के मूल क्या होते हैं, वास्तविक होते हैं। ठीक है, अब देखो कह रहा है कि दिए गए समीकरण का विकल्प शून्य से कम है। शून्य से कम का मतलब ऐसे आप बनाते हो संख्या रेखा, शून्य से कम मतलब आप बाईं तरफ जाओगे तो शून्य से कम प्राप्त होगा, माने निगेटिव प्राप्त होगा। अगर पॉजिटिव दाईं साइड चलोगे तो पॉजिटिव प्राप्त होगा। तो शून्य से कम तो है नहीं व्यक्त का मान, आपका d का मान शून्य से अधिक है माने पॉजिटिव है, तो इसके लिए समीकरण के मूल वास्तविक होते हैं। समीकरण का कोई मूल वास्तविक नहीं है। देखो मूल वास्तविक कब नहीं होते हैं, मूल वास्तविक तब नहीं होते हैं जब d का मान निगेटिव आता है, लेकिन d का मान निगेटिव तो है नहीं, ये भी ऑप्शन आपका सही नहीं है, बी वाला नहीं सही है। समीकरण का व्यक्त शून्य है, समीकरण का व्यक्त शून्य आया नहीं, अर्थात ये भी सही नहीं है, ये भी नहीं सही था। और करा कि दिए गए समीकरण का व्यक्त शून्य से कम है, शून्य से कम मतलब निगेटिव होना चाहिए, ये भी सही नहीं है। समीकरण के मूल वास्तविक है मतलब आपका व्यक्त पॉजिटिव आएगा, समीकरण के मूल क्या होते हैं, वास्तविक होते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। फिर अगला कह रहा है कि इसमें निम्नलिखित में सही उत्तर का चयन कीजिए। ए और बी सही है, शून्य से कम है, four A C, four into two into three, अरे नहीं यहाँ पे देखो हमारा, सॉरी इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। देखो यहाँ पे होगा हमारा ट्वेंटी फोर होगा, यहाँ कितना होगा minus twenty four equal to minus eight हो जाएगा, निगेटिव आ गया, निगेटिव आ गया। निगेटिव मतलब आपका देखो ये आप, आपका ऑप्शन सही है, निगेटिव देखो आप कह रहा है दिए गए समीकरण के व्युत्क्रम शून्य से कम है, सही है, ये आपका ऑप्शन ये आपका सही है। और समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है, अगर समी डी का मान निगेटिव आ जाए तो मूल वास्तविक नहीं होते, तो ये भी सही है, मूल वास्तविक नहीं है। समीकरण के व्युत्क्रम शून्य है, ये गलत है चूंकि व्युत्क्रम शून्य नहीं आया है। समीकरण के मूल वास्तविक तभी होते हैं जब व्युत्क्रम मान पॉजिटिव आता है, तो ये भी तो पॉजिटिव आया नहीं। इसका मतलब आपका ए और बी ऑप्शन सही है। इसमें देखेंगे निम्नलिखित में सही उत्तर का चयन कीजिए। ए और बी सही है, ए और डी नहीं सही है, सी और डी भी सही नहीं है, केवल ए सही है, ए भी माने आपको देख रहे हैं कि ए और बी दोनों सही है, तो आपका ये ऑप्शन सही होगा पहला। अब अगला क्वेश्चन है, आप देखो, वह सबसे बड़ी संख्या जिससे सत्तर एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पांच और आठ प्राप्त होता है। क्रमशः शेषफल आठ और पांच और आठ प्राप्त होता है। देखिए सबसे बड़ी संख्या जो कि इसको विभाजित करेगी सत्तर एक सौ पच्चीस को, तो आप जानते हो कि वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दिएगी संख्याओं को पूर्णतः विभाजित कर दे उसका एचसीएफ कहलाती है। तो सब मिलाकर यहाँ आपको एचसीएफ निकालना है और ऐसी संख्या प्राप्त करनी है, माने ऐसी संख्याओं का एचसीएफ प्राप्त करना है। जैसे अब इसमें सत्तर में जिस संख्या का भाग दो, सत्तर में सेवेंटी में ऐसी संख्या का भाग दो, सेवेंटी में ऐसी संख्या का भाग दो, सेवेंटी में ऐसी संख्या का भाग दो, सेवेंटी और एक सौ पच्चीस में कि शेषफल पांच और आठ है, ऐसी संख्या दोनों में एक ऐसी संख्या भाग दो, इसमें भाग देने पर पांच आए, इसमें भाग देने पर आठ आए शेषफल। तो देखो पांच शेषफल आने का मतलब अगर सत्तर में से पांच घटा दें, सत्तर माइनस पांच कर दें, कितना आ जाएगा पैंसठ। अर्थात उस संख्या से अगर पैंसठ भाग देंगे तो पूरी तरह विभाजित होगा पैंसठ। और अगर एक सौ पच्चीस शेषफल कितना आ रहा, आठ आ रहा है, एक सौ पच्चीस में भाग देने पर शेषफल आठ आ रहा है, अर्थात एक सौ पच्चीस में साठ घटा दें तो जो एक सौ सत्रह आएगा, एक सत्रह में अगर उस संख्या का भाग देंगे तो निश्चित रूप से शेषफल क्या आएगा, शून्य आएगा। तो सब मिलाकर इसमें आपको क्या करना है, पैंसठ और एक सत्रह का एचसीएफ निकालना है। पैंसठ और एक सत्रह का एचसीएफ कैसे निकालेंगे, आप जानते हो कि पैंसठ सिक्सटी फाइव होता है फाइव इंटू थर्टीन और वन हंड्रेड सेवनटीन का जो फैक्टर होगा वो three into three into thirteen होगा। इसमें देखो कॉमन कौन से हैं दोनों में, थर्टीन और थर्टीन दोनों में कॉमन है, तो इसका एचसीएफ हो जाएगा थर्टीन। तो थर्टीन से डिवाइड करेंगे, सुनो तो वह बड़ी से बड़ी संख्या थर्टीन है जिससे 70 और 125 को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल 5 और 8 प्राप्त होता है। तो आप यहाँ पे देख लेंगे, या तो आप सीधा इसी से मैंने ऑप्शन करके देख लेंगे, 70 भाग देते हैं, 13 का कितना आता है, तेरह पच्चीस पैंसठ, तो आप देख रहे हो शेषफल 5 आ जाएगा। और आप जो 125 में भाग दोगे कितना आ जाएगा, 13, 13 का भाग दोगे कितना आ जाएगा, तेरह नौ एक सत्रह, तो आप देख रहे हो 8 शेषफल आ जाएगा। तो आपका ये ऑप्शन कौन सही है, सेवन का है। वैसे द्विघात समीकरण के मूल बराबर है, तो अभी बताया था मैंने विव्यक्तिकर क्या होना चाहिए, डी इक्वल टू जीरो। अभी मैंने बताया था अगर द्विघात समीकरण के मूल बराबर है तो विव्यक्तिकर क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। तो विव्यक्तिकर शून्य होना चाहिए। देखो तो अगर एक्स स्क्वायर के मूल बराबर है तो विव्यक्तिकर डी इक्वल टू शून्य होना चाहिए, D equal to D equal to क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। डी का मान कितना होता है, B square minus four A C equal to zero, अर्थात बी स्क्वायर इक्वल टू कितना होगा, four A C, B square B square equal to क्या होगा, फोर ए सी। तो आपका ऑप्शन कौन सा है, तीसरा सही है। दो समरूप त्रिभुजों की, अगला क्वेश्चन है, दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं एक संबंधित दो के अनुपात में है, तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। जैसा कि हम जानते हैं कि त्रिभुज में एक थ्योरम है जिसमें कहता है कि अगर दो त्रिभुज समरूप है तो उनकी त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। तो ध्यान देंगे यहाँ पे, अगर दो त्रिभुज दिए हैं, देखिए त्रिभुज जैसे दिया है एबीसी, त्रिभुज आपके दो दिए हैं, त्रिभुज एबीसी और पीक्यूआर, और आपको दिया है पीक्यूआर, दो त्रिभुज दिए हैं पीक्यूआर, त्रिभुज एबीसी एंड पीक्यूआर। तो त्रिभुज एबीसी और पीक्यूआर समरूप हैं, त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पीक्यूआर हैं, तो निश्चित रूप से area of triangle ABC, area of triangle माने त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज पीक्यूआर का क्षेत्रफल इक्वल टू आपका होगा A B square by P Q square, P C square by B C square by आपका Q R square, C A square by P R square होगा। तो इसमें ए बी देखो कह रहा है कि भुजाओं का अनुपात A B by P Q दिया है, A B by P Q बराबर B C by Q R equal to C A by P R.
दिया है आपको इक्वल टू करके दिया है वन बाई टू, ऐसा दिया है। तो क्या लिखेंगे, त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात, तो क्या हो जाएगा वन बाई टू का स्क्वायर अर्थात वन बाई फोर, अर्थात क्या हो जाएगा वन रेशियो फोर, ये हो जाएगा इसका one ratio four, option number C D सही होगा। इसी तरह से बिंदु वन टू बिंदुओं ए और बी को, बिंदु पी बिंदुओं ए और बी को इतने निकालने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में डिवाइड करता है? ये आप जानते हो निर्देशांक ज्यामिति का, जो आपके class 10th में जो निर्देशांक ज्यामिति है उसका क्वेश्चन है, उसमें अंतर्विभाजित करने वाले फार्मूले से है। जैसा कि आप जानते हो अंतर्विभाजित करने वाले फार्मूले से है, जिस जैसा कि आप जानते हो यहाँ पे दो बिंदुओं को, दो बिंदुओं ए और बी, ए और बी को पी बिंदु, ए और बी को मिलाने वाले रेखाखंड को पी बिंदु किस अनुपात में बांटता है? मान लीजिए इसको एम वन और एम टू के अनुपात में डिवाइड करता है, एम वन और एम टू के अनुपात में डिवाइड करता है। तो आप जानते हो ए का निशान क्या है, पी का निशान दिया वन टू और ए का निशान आपको दिया है माइनस टू वन और बी का निशान आपको दिया है सेवन फोर। तो जैसे पी का निशान क्या होगा, पी का निशान, पी का निशान हो जाएगा एम वन, देखो M one X two, M one into X two कितना है seven, plus M two X one, M two into हो जाएगा minus two by M one plus M two, M one plus M two. ये पी का एक्स निशांक होगा, पी का कौन सा निशांक होगा एक्स। अब पी का एक्स निशांक कितना दिया है, देखो वन दिया है, पी का वन एक्स निशांक कितना दिया, वन दिया है, तो वन बराबर क्या लिखेंगे one equal to M one seven M one minus two M two, seven M minus seven M one minus two M two by M one plus M two, M one, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा M one plus M two equal to seven M one minus two M two. इधर ले आओ, इसको ले आओ सेवन एम वन को, सेवन एम वन को उधर ले जाओ, टू एम टू को इधर ले जाओ, तो टू एम टू इधर आ जाएगा, two M two plus m two equal to हो जाएगा seven m one minus m one, तो हो जाएगा three m two equal to six m one. तो इसको थ्री बाई सिक्स बराबर क्या हो गया, m one by m two. देखो सिक्स को लेफ्ट से राइट लिया, राइट से लेफ्ट लाया, यहाँ मल्टीप्लाई तो डिवाइड हो जाएगा, और एम टू को लेफ्ट से राइट ले गया तो m one by m two हो गया। तो m one by m two का रेशियो कितना आ गया, m one by m two equal to आ गया थ्री बाई सिक्स का मतलब वन बाई टू, अर्थात m one ratio m two कितना आ गया, one by one ratio two. तो सबसे पहले पी का एक्स निर्देशांक, पी का एक्स निर्देशांक मतलब m one x two plus m two x one by m one plus m two, और पी का निर्देशांक गिवन है वन, तो पी के एक्स निर्देशांक को वन लिख दिया इक्वल टू इतना, और एम वन एम टू का रेशियो आ गया। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, वन रेशियो टू, ये आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। वैसे फिर देखिए क्वेश्चन नंबर आपका, क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन नंबर आपका देखेंगे अगला क्वेश्चन है जो कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा, कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल जो कि आपकी वृत्त से संबंधित, वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल का क्वेश्चन है। इसमें ध्यान देना, इसमें दिया है वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल का क्वेश्चन जो है, जैसा कि आप जानते हो कि कोई त्रिज्या, अगर कोई त्रिज्या, देखिए अगर कोई त्रिज्या है पूरे, अगर कोण पूरे कोण से घूमती है, है ना, अगर थीटा 360 कोण से घूमती है तो 360 कोण से घूमने में कितना एरिया कवर करती है, पूरा क्षेत्रफल के बराबर, पूरा वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर एरिया कवर करती है। अगर वन डिग्री से घूमेगी तो कितना एरिया कवर करेगी, पाई आर स्क्वायर बाई 360। अगर ये थीटा एंगल से घूमती है, थीटा एंगल से, इतना एंगल से घूमती है तो कितना एरिया कवर करेगी, देखो 360 डिग्री घूमती है, पूरा घूमती है तो कितना एरिया कवर करती है, पांच पाई आर स्क्वायर. वन डिग्री से घूमेगी कितना एरिया कवर करेगी, पाई आर स्क्वायर बटे तीन सौ साठ। अगर थीटा एंगल से घूम जाती है, रेडियस थीटा एंगल से घूमती है, कितना एरिया कवर करेगी, theta into pi r square बटे तीन सौ साठ। यही क्या हो गया, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। त्रिज्यखंड का मतलब दो त्रिज्याओं से घिरा हुआ और उसके मध्य चाप से घिरा हुआ एरिया होता है। तो आपका त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कौन सा ऑप्शन सही है, थीटा बाई तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर.
दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात किसके बराबर होता है? देखो अभी बताया था मैंने, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल। इस टाइप का क्वेश्चन बताया था अभी कि इनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। P Q square equal to B C square by Q square, जैसा कि मैंने बताया था अभी, दो त्रिभुज समरूप होता है उनकी, उनके क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। तो उनकी संगत भुजाओं के संगत भुजाओं के अनुपात का वर्ग होता है। ऑप्शन नंबर ए सही है, A B square by P Q square बराबर B C square by Q R square equal to C A square by P R square. इस टाइप का क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। फिर देखो अगर इसी तरह से सूत्र आपका देखो कह रहा है, अभी मैंने बताया था कोई त्रिभुज आ, कोई दो बिंदुओं को मिलाने वाली दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड को, दो बिंदुओं ए और बी को मिलाने वाली रेखाखंड को अगर कोई तीसरा बिंदु m1 और m2 के अनुपात में डिवाइड करता है तो उसका निर्देशांक, ऐसे इसका दो बिंदु x1 y1 और x2 y2 को मिलाने वाली रेखाखंड को तीसरा बिंदु C अगर m1 और m2 के अनुपात में डिवाइड करता है तो उसका निर्देशांक होगा m1 अंतर्विभाजित करता है। दो बिंदु A और B जिसके निर्देशांक x1 y1 x2 y2 हैं, उनको मिलाने वाले रेखाखंड को तीसरा बिंदु C m1 और m2 के अनुपात में डिवाइड करता है तो C का निर्देशांक होगा m1 x2 m1 x2, जो कि C इसको अंतर्विभाजित कर रहा है, m1 x2 plus m2 m2 x1 by m1 plus m2, और दूसरा क्या होगा m1 y2 m1 y2 plus m2 y1 बटे क्या लिखोगे m1 plus m2, है ना, m1 plus m2। अर्थात ये अंतर्विभाजन का सूत्र है, अंतर्विभाजन का सूत्र है। अगर बाह्य विभाजित करता, अगर ए सी इसको बाह्यता विभाजित करता, मान लीजिए सी ऐसे होता, ए बी ऐसे होता, सी इसके बाहर होता, सी अगर बाहर विभाजित करता तो उसका फार्मूला होता यहाँ पे माइनस लग जाता बस, जहां पे प्लस है वहां पे माइनस, हर जगह यहाँ पे माइनस हो जाता, यहाँ पे भी माइनस हो जाता, यहाँ पे भी माइनस हो जाता, यहाँ पे भी, तो कोई बाह्य विभाजन का सूत्र हो जाता। लेकिन यहाँ पे क्या अंतर्विभाजन को याद करना है, तो अंतर्विभाजन के लिए यह कौन सा फार्मूला है, अंतर्विभाजन का सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ए का मान ज्ञात कीजिए, इसके लिए समीकरण लिखा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो इस टाइप का क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। जैसा कि मैंने बताया था, रेखाएं दो चर के रैखिक समीकरण में आपने पढ़ा होगा, जो रैखिक समीकरण का व्यापक रूप होता है, रेखा का व्यापक समीकरण, रेखा का व्यापक समीकरण होता है ए एक्स, रेखा का व्यापक समीकरण होता है A x plus B y plus C बराबर जीरो, रेखा का व्यापक समीकरण। ए का मान ज्ञात की, इसलिए समीकरण निकाय, समीकरण निकाय का मतलब हो गया दो समीकरण इसके ले लेंगे, A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो। अगर इसका ग्राफ खींचते हैं तो एक रेखा प्राप्त होती है, इसलिए इसको रैखिक समीकरण भी कहते हैं। A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो, दो रेखाओं, दो, दो रैखिक समीकरण है तो अर्थात दो रेखाओं को निरूपित करेंगे। तो दोनों रेखाएं देखो, अगर दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, प्रतिच्छेद मतलब ए जहां काटती हैं, तो इसकी शर्त ये होती है कि A one by A two is not equal to B one by B two. देखो अब इसमें ये कहेगा कि रेखाएं प्रतिच्छेद करती हैं तो उसकी शर्त क्या आती है, यही है। अगर ऐसा A one by A two is not equal to B one by A two है तो क्या होगी, प्रतिच्छेद करेंगे। प्रतिच्छेद मतलब ए जहां काटेंगे तो केवल एक हल होगा, इसको बोलेंगे अद्वितीय हल। कितने हल हैं? अद्वितीय हल। इसके अद्वितीय हल है, सुनो, इसके अद्वितीय हल हैं। अब ये कहा जाए कि समीकरण इकाई का अद्वितीय हल है, तो इस ए भी कंडीशन यही है, अद्वितीय हल का मतलब केवल ए जहां काटेंगे। और अगर ये कहता है, अब देखो यहाँ पे संगत है कि नहीं, तो <coughs> संगत का मतलब कहीं ना कहीं मिलती है, तो यहाँ कहीं ना कहीं मिलना ही नहीं दोनों रखा है, तो अर्थात ये संगत भी है। तो संगत देखो ये पहला कंडीशन है कि एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे, अगर ऐसा ऐसी कंडीशन आती है, अर्थात इन अगर इसमें A one by A two is not equal to B one by A two, अर्थात रेखाओं के अद्वितीय हल होंगे। ए जहां काटेंगे माने अ माने नहीं, द्वितीय माने दूसरा, जिसका दूसरा कोई हल ना हो। अब फिर बात आती है, अगर ये देखा है, अगर ऐसा हो जाए A one by A two equal to B one by B two equal to not equal to C one by C two, तो ऐसी में क्या होता है, दो रेखाएं क्या होती है, परस्पर समांतर होती है। समांतर माने कहीं नहीं मिलती, कहीं नहीं मिलती बात असंगत है। क्या है? असंगत है। और कहीं नहीं मिलती तो जितनी जगह मिलती है उतने हल होते हैं। अब कहीं नहीं मिलती मतलब इसका कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है। फिर तीसरी कंडीशन होती है कि A one by A two बराबर B one by B two equal to C one by C two. ऐसी कंडीशन में क्या होती है, रेखाएं संपाती होती है। एक रेखा जो पहली रेखा है दूसरी रेखा पर पूरी तरह पड़ेगी, तो कहने का तात्पर्य यह रेखा दूसरी रेखा से हर जगह मिल रही है, हर पॉइंट भी मिल रही है। क्योंकि आप जानते हो कि रेखाएं किससे बनती हैं, रेखाएं बनती हैं बिंदुओं के समूह से। तो पहली रेखा के सारे बिंदु दूसरी रेखा के सारे बिंदुओं से मिल रहे हैं, इसका मतलब इसके कितने हल होंगे, अर्थात कितने बिंदु मिल रहे हैं, तो अनगिनत बिंदु मिल रहे हैं। मतलब इस समीकरण के इन दोनों रेखाओं के कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। क्या होंगे, अनंत हल होंगे। अनंत हल माने हर जगह अनंत जगह मिल रही है। और संपाती, संपाती माने एक रेखा दूसरी रेखा पर पूरी तरह से पड़ रही है, पूरी तरह से एक रेखा दूसरी रेखा पर पूरी तरह से, एक रेखा पूरी तरह से पड़ रही है, तो इसको क्या कहेंगे, संपाती। तो संपाती का मतलब हर पॉइंट में मिलेंगे। अब इसमें कितने पॉइंट है, अनंत है, तो अनंत हल होंगे क्योंकि अनंत जगह मिलेंगे। और संगत है कि नहीं है, तो ये भी क्या है, संगत है, चूंकि हर जगह मिल रहे हैं, जितनी जगह मिलेंगे उतने संगत होंगे। संगत मतलब मिलना, कहीं ना कहीं मिलना। तो इस तरह से हम देखेंगे। अब इसमें कह रहा है कि अनंत हल होंगे। देखो ए का मान जिसके लिए समीकरण निकाय के अनंत हल होंगे, तो इसकी कंडीशन अनंत होने की हल की यही है, A one by A two equal to B one by B two. देखते हैं तो ए वन देखो दो समीकरण दिए हैं, क्या दिए हैं, ten x plus five y equal to a minus five. दूसरा क्या दिया है, twenty x plus ten y minus a equal to zero, minus a equal to zero है। अब इसको भी इधर ले लो, इक्वल टू ए कर दो, इक्वल टू ए कर दो तो क्या बन जाएगा, इक्वल टू ए कर दो इसको, है ना। अब देखो यहाँ पे ध्यान दो, या तो इसको ऐसे लिख दो, इसको इधर कर लो, इसको इधर कर लो, माइनस लिख देंगे, minus minus a minus five equal to zero और a minus a equal to zero. अब इसकी देखो तुलना करोगे तो ए वन कितना है, A one equal to ten, A two equal to twenty, B one equal to five, B two equal to ten, C one equal to a minus five, C two equal to minus a, इसका भी माइनस ए माइनस फाइव होगा, माइनस ए माइनस फाइव, है ना। तो इसमें देखो इसको देखिए अनंत होने, हल होने की शर्त बताया था मैंने, अभी अनंत हल होने की शर्त बताया था मैंने, अनंत हल होने की शर्त बताया था। जैसा कि यहाँ देख रहे हो सी वन क्या है, सी वन इक्वल टू है minus A minus five, C two equal to क्या है माइनस ए। तो अनंत हल होंगे, समीकरण के अनंत हल होंगे। अनंत हल होने की शर्त है, अनंत हल होंगे यदि A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two. तो ध्यान देना ए वन कितना है ten by twenty equal to five by ten equal to minus A minus five by minus A. तो टेन बाई, देखो इसको first equal to second, second equal to third, तो इसका मतलब सेकंड इक्वल टू थर्ड ले सकते हैं, है ना। फर्स्ट थर्ड के बराबर है, देखो फर्स्ट अगर सेकंड के बराबर है, सेकंड थर्ड के बराबर है, तो फर्स्ट इक्वल टू थर्ड भी हो सकता है, सेकंड इक्वल टू भी थर्ड हो सकता है। तो ध्यान देंगे, तो इसमें five by ten, five by ten equal to लिखोगे minus A, minus A minus five by minus A, तो माइनस माइनस कैंसिल हो गया इधर, है ना। तो one by two equal to क्या हो गया A minus five by A, cross multiply करोगे तो आपका हो जाएगा two A minus ten equal to A, अर्थात two A minus A equal to ten. एक पक्ष से दूसरी पक्ष में जाएगा तो क्या हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा, तो ए इक्वल टू कितना हो गया टेन हो गया, ठीक है। तो ए इक्वल टू टेन, कौन सा ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन सही है, ए इक्वल टू टेन होना चाहिए। इसी प्रकार से देखो ट्रिग्नोमेट्री में अगला जो आपका क्वेश्चन है ट्रिग्नोमेट्री का, ट्रिग्नोमेट्री के सारे क्वेश्चन हल हो जाएं इसके लिए जरूरी बहुत इंपॉर्टेंट है इसका, उसके सारे त्रिकोणमिति कोणों के त्रिकोणमिति का अनुपात आपको याद होने चाहिए, या तो उसकी सारणी हमको तैयार होनी चाहिए। तो इसको देखेंगे कैसे करना है मुझे। जैसा कि आप जानते हो, ये कैसे हटेगा, जैसे जानते हो कैसे हटेगा, हाँ देखो जैसा कि आप जानते हो है ना, सारणी का आप बना लेते हो इस तरह से, sine cos tan cot sec cosec, तो आप लिख देते हो क्या, यहाँ लिखते हो zero one two three four, है ना। इसमें सब में फोर से डिवाइड कर देते हो, फोर से डिवाइड कर देते हो, फोर से डिवाइड कर दोगे तो क्या हो जाएगा इस तरह से साइन आप लिखते हो थर्टी जीरो, Zero, thirty, forty five, sixty, ninety. तो आप सब जीरो वन टू थ्री फोर लिखते हो, इसके बाद सब में फोर से डिवाइड कर देते हो और आपकी वैल्यू आ जाती है जीरो बाई फोर माने जीरो आ जाती है। वन का वर्गमूल होगा वन, फोर का two, under two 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 four जा कैंसिल हो जाएगा, इसको करेंगे वन बाई तो वन, वन का वर्गमूल वन होगा, टू का रूट टू, ऐसे थ्री का रूट थ्री हो जाएगा, टू का फोर का टू हो जाएगा, इसका वन हो जाएगा। तो साइन जीरो का मान कितना हो गया जीरो, साइन तीस का मान वन बाई टू। इस तरह से माने साइन कॉस टेन की वैल्यू सभी कोणों के लिए मालूम होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, साड़ी पूरा तैयार होना चाहिए, तो क्वेश्चन आपको होने में दिक्कत नहीं होगी, क्वेश्चन सारे हो जाएंगे आपके, है ना। तो ध्यान देंगे, यदि देखो दिया है इसमें क्वेश्चन नंबर दिया है फिफ्टीन, देखो दिया है फोर, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन ने दिया है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया है, देखो आपको क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया है, यदि यदि four tan theta equal to three तो four sine theta, four sine theta minus cos theta by four sine theta plus cos theta ज्ञात करनी है, ठीक है। तो आप क्या करोगे यहाँ पे कॉस थीटा कॉमन ले लोगे फोर, तो आप कॉस थीटा कॉमन करोगे तो साइन थीटा बटे कॉस थीटा माइनस वन, तो यहाँ पे फोर आपने क्या किया कॉस थीटा कॉमन कर लिया, ठीक है, ठीक है। तो आपको लिखोगे यहाँ पे four sine theta, four tan theta equal to three दिया है, तो टेन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा three by four, tan theta equal to four by three by four हो गया। तो ध्यान दो हमें निकालना क्या है, इससे निकालना है फोर साइन थीटा, एक गिवन है फोर साइन थीटा थ्रो, तो आपको निकालना क्या है टेन थीटा इक्वल टू निकालना है four tan theta equal to three given है, इससे निकालना हमें four sine theta minus cos theta by four sine theta plus cos theta की वैल्यू निकालना है, तो four sine theta minus cos theta by क्या हो गया four sine theta plus cos theta. तो इसमें हम कॉमन कर लेंगे क्या, कॉस थीटा कॉमन कर लेंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा four sine theta by cos theta minus one by, यहाँ भी कॉस थीटा कॉमन कर लेंगे, नीचे भी क्या आएगा four sine theta by cos theta plus one. देखो साइन थीटा बटे कॉस थीटा मतलब कॉस थीटा कैंसिल हो गया, इक्वल टू आएगा four tan theta minus one by four tan theta plus one. देखो टेन थीटा का मान कितना है फोर, टेन थीटा का मान कितना है आपका three by four, three by four minus one by four, three by four, four into तो four into three by four, four into three by four है। देखो यहाँ पे four into four into three by four minus one by four into three by four plus one, four four cancel हो गया, फोर फोर यहाँ कैंसिल हो गया, थ्री माइनस वन कितना आएगा two by four equal to one by two. तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही है वन बाई टू। इस तरह से गोलों के आयतनों का अनुपात इतना है, तो पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? देखो इसमें पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात, देखो इसमें सोलह नंबर क्वेश्चन है, दो गोलों के आयतनों का अनुपात। आप जानते हो गोलों का आयतनों, तो इसके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात पूछ रहा है। तो आप जानते हो गोले का आयतन होता है, देखिए गोले का आयतन, मान लीजिए गोलों के आयतनों का अनुपात four by three pi r one cube by four by three pi r two cube, पहले दूसरे गोले का आयतन, इसकी त्रिज्या are to है, equal to forty sixty four by twenty seven दी है, तो forty three by by cancel हो जाएगा, r one by r two का होल क्यूब इक्वल टू कितना है फोर बाई थ्री का होल क्यूब, तो r one by r two कितना हो गया फोर बाई थ्री हो गया। तो पूछ रहा है इसके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का, जो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है four pi r one square by four pi r two square होता है, इक्वल टू कितना हो जाएगा r one square by r two square, अर्थात r one by r two का होल स्क्वायर। तो आर वन कितना है फोर बाई थ्री का होल स्क्वायर, इसका मतलब कितना हो जाएगा सोलह बाई नौ, अर्थात सोलह ratio nine, sixteen ratio nine हो जाएगा। इस तरह से बीस मीटर एक लंबी सीढ़ी दस मीटर की ऊंचाई पर दीवार को छूती है, तो सीढ़ी क्षैतिज के साथ जो कोण बनाती है वह कोण होगा। देखो यहाँ पे कोई सीढ़ी है इस तरह से, कोई सीढ़ी इस तरह से है, देखो ऐसे सीढ़ी है, ये दीवार है, इस पर सीढ़ी ऐसे लगाई गई है इस तरह से, आधार से सीढ़ी आधार से लगी हुई है ऐसे ऐसे, देखो सीढ़ी आधार से लगी है ऐसे, है ना, सीढ़ी आधार से लगी है। तो इसमें देखना है बीस मीटर, दस मीटर ऊंचाई तक सीढ़ी लगी है, दस मीटर ऊंचाई तक लगी है सीढ़ी, दस मीटर, और सीढ़ी की लंबाई बीस मीटर है, बीस मीटर है। तो पूछ रहा है, देखो सीढ़ी की ऊंचाई बीस मीटर है, सीढ़ी क्षैतिज साथ, सीढ़ी क्षैतिज साथ कितने अंश कोण बनाती है, क्षैतिज है सीढ़ी है, इसके साथ थीटा कोण बनाती है। तो आप जानते हो टेन थीटा, इसको मान लो क्षैतिज ओ ए, क्षैतिज ओ ए बी है, क्षैतिज ओ ए है, उससे दीवार ए बी है, सीढ़ी ओ बी लगी हुई है। तो आप देखो टेन थीटा इक्वल टू हो जाएगा लंब ए बी बटे कर्ण ओ बी। तो लंब कर्ण ए बी का मान कितना होगा, दस बटे लंब नहीं, यहाँ पे होगा, देखो सॉरी, यहाँ पे हमको हमको लंब और कर्ण में संबंध है, तो लंब और कर्ण में संबंध क्या होगा, साइन थीटा। देखो यहाँ पे आपको लंब मालूम है और कर्ण मालूम है, तो लंब और कर्ण में संबंध क्या होता है, sine theta. Sine theta equal to लंब ए बी बटे कर्ण क्या है, ओ ए। तो साइन थीटा इक्वल टू हो जाएगा, ए बी का मान कितना है, ten, ten by twenty, A B का मान होगा, ए बी का मान हो जाएगा टेन, जैसा कि जानते हो A B, A B by O A, A B का मान टेन है बाई ओ बी का मान ट्वेंटी है, तो साइन थीटा इक्वल टू हो जाता है one by two. Sine theta equal to क्या लिखेंगे, साइन थर्टी, तो थीटा इक्वल टू कितना हो गया, थर्टी हो गया, थीटा का मान थर्टी हो जाएगा। ऐसे माध्यिका को आलोकीय विधि द्वारा निम्न से कितने किससे प्राप्त किया सकता है, देखो माध्यिका को निम्नलिखित में से त्वरण द्वारा प्राप्त किया जाता है। यदि बिंदु P one two P B zero zero C B संरेख हैं, तो जैसा कि आपको मालूम है संरेख होने की शर्त, संरेख होने की शर्त है, देखिए अगर तीन बिंदुओं से तीन बिंदु संरेख है, अगर तीन बिंदु संरेख है, अगर तीन बिंदु आपके संरेख हैं, अगर तीन बिंदु संरेख हैं, देखो तीन बिंदु संरेख हैं, हाँ तीन बिंदु संरेख है, सुनो ये तीन बिंदु संरेख है तो हो जाएगा, यदि तीन बिंदु संरेख है ऐसे ऐसे तीन बिंदु संरेख है तो तीनों बिंदुओं को मिलाएंगे तो एक रेखा प्राप्त होगी। रेखा प्राप्त होने का मतलब इससे कोई एरिया नहीं कवर होगा, मतलब अगर इस तरह से संरेख होते तो एक एरिया कवर हो जाती, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर संरेख है तो इससे कोई भी त्रिभुज नहीं बनेगा, अर्थात कोई भी एरिया कवर नहीं करेगी, इसका मतलब इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जीरो। तो संरेख का क्षेत्र, अगर संरेख पूछता है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होना चाहिए, जीरो। क्योंकि ये तीनों बिंदु संरेख है, त्रिभुज क्षेत्रफल कितना होना चाहिए, त्रिभुज का क्षेत्रफल इक्वल टू जीरो। तो जैसा कि आप जानते हो त्रिभुज क्षेत्रफल क्या होता है, one by two x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x four x three y one minus y two equal to zero. ठीक है, देखो इसको इस तरह भी देख सकते हैं, x one y one one, x two y two one, x three y three one. जब इसको लोगे प्लस माइनस प्लस, यहाँ पे ऐसे लेंगे, इसको ऐसे लेते हैं एक्स वन वाई वन, देखो x one x one y one one, इसको प्लस माइनस प्लस, जब इसको लेंगे तो क्या आएगा x one y x one लेंगे तो y two minus y three, y two minus y three हो जाएगा। जब माइनस एक्स टू लेंगे तो y one minus y three हो जाएगा, minus y x y one x two लेंगे तो y one minus y three, तो वाई थ्री वन। ठीक है, तो देखो त्रिभुज क्षेत्रफल क्या होना चाहिए, जीरो। तो यहाँ पे देखो अर्थात x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two equal to क्या होना चाहिए, जीरो। तो देखो यहाँ पे एक्स वन, एक्स वन का मान क्या है वन, वाई टू क्या है एक्स वन, देखो x one y one, x two y two, x three y three. तो एक्स वन कितना है आपका वन है, वाई टू जीरो होगा, माइनस वाई थ्री क्या होगी, माइनस वाई थ्री बी है, प्लस एक्स टू कितना है जीरो है, और एक्स थ्री इससे कोई मतलब नहीं है, प्लस एक्स थ्री कितना होगा, एक्स थ्री ए है, और y one minus y two, y one कितना है two minus zero equal to zero हो गया। इसको निकालेंगे तो माइनस बी, इसका मतलब minus b plus two a equal to zero, अर्थात two a equal to b हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सही होगा फर्स्ट। अब आते हैं हम खंड ख में, जो आपका पेपर का जो दूसरा ऑप्शन है खंड ख, उसमें आते हैं, देखते हैं। देखो उसमें खंड ख में, खंड ख में दो क्रमागत पूर्णांकों का गुणनफल दो से विभाज्य है, तो कथन सत्य है अथवा असत्य, कारण बताइए। दो क्रमागत धन पूर्णांकों का गुणनफल, क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल दो से विभाज्य है, यह कथन सत्य है अथवा असत्य। देखिए दो क्रमागत धन, इसमें ध्यान देंगे, दो क्रमागत धन पूर्णांक अगर कोई भी लेंगे, जैसे ले लिया मैंने दो, पहला ले लिया दो, पहला ले लिया मैंने मान लीजिए x, दूसरा क्या लेंगे x प्लस वन। अगर x सम है तो x प्लस वन क्या होगा, विषम होगा। अगर x सम है तो x प्लस वन क्या होगा, विषम होगा। अगर x विषम है तो x प्लस वन क्या होगा, सम होगा। किसी विषम में एक जोड़ेंगे सम आएगा। तो इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि एक सम होगा दूसरा विषम होगा, तो सम और विषम का गुणा करेंगे तो एक विषम सम संख्या आएगी। सम संख्या हमेशा दो से विभाज्य होती है। तो इसका कारण लिख देंगे कि दो क्रमागत संख्याओं में एक सम होगा दूसरा विषम होगा, और, और सम और विषम का गुणनफल हमेशा सम आता है, अर्थात सम और विषम संख्याओं का गुणनफल दो से विभाज्य होगा। ठीक है, दूसरा है ख में देखेंगे यदि cot seven cot theta equal to seven by eight दिया है, ख में दिया है कॉट थीटा, आपको दिया है cot theta equal to seven by eight, तो कह रहा है कि one plus sine theta one minus sine theta by one plus cos theta one minus cos theta का मान याद करना है। तो इसको कैसे याद करेंगे, देखो one plus sine theta by one into one minus sine theta by है one plus cos theta into one minus cos theta. हम जानते हैं a plus b a minus b बन गया, इतना दिया है cot theta equal to seven by eight, तो इसे प्राप्त करना है इसका मान, ए इनपुट है तो इससे आउटपुट प्राप्त करना है। इसको लिखेंगे one minus sine square theta, देखो a square minus b square का formula a plus b into a minus b, वैसे हो जाएगा one minus cos square theta, अर्थात यहाँ भी a square minus b square लग जाएगा। तो one minus sine square theta हम जानते हैं एक फॉर्म प्रयोग एक ओ सरसम क्या होती है sine square theta plus cos square theta equal to one. तो देखो one minus cos square theta equal to क्या होगा, one minus sine square theta. तो जहां one minus sine square theta वहां रख दो cos square theta, cos square theta. और आप देखो साइन स्क्वायर थीटा इधर रखेंगे और कास स्क्वायर थीटा उधर ले जाएंगे, तो one minus cos square theta अर्थात one minus cos square theta equal to कितना हो गया साइन स्क्वायर थीटा। तो ध्यान देना cos theta cos square theta अर्थात cos theta by sine theta का होल स्क्वायर हो गया। तो cos theta by sine theta कितना होता है सेवन बाई, देखो cos theta by sine theta, cos theta by sine theta का मतलब होता है कॉट थीटा। तो आपका क्या हो गया है कॉस थीटा बटे साइन थीटा का मतलब होता है कॉस थीटा बटे साइन थीटा मतलब आपका होता है कॉट थीटा। तो cos square sine square theta मतलब कितना होगा कॉट स्क्वायर थीटा, मतलब कॉट थीटा का होल स्क्वायर होना चाहिए, अर्थात ये कितना हो गया सेवन बाई एट का होल स्क्वायर, तो इसका मान क्या आ जाएगा forty nine by sixty four, इसकी वैल्यू आ जाएगी। इसी तरह से एक अगला क्वेश्चन दिया है, एक शंक्वाकार बर्तन जिसका आंतरिक व्यास 10 सेंटीमीटर ऊंचाई 24 सेंटीमीटर है, पानी से भरा है। पानी को एक बेलनाकार बर्तन जिसका आंतरिक व्यास 20 सेंटीमीटर में डाला जाता है। देखिए एक शंक्वाकार बर्तन है इस तरह से, एक शंक्वाकार बर्तन है ऐसे, एक शंक्वाकार बर्तन ऐसे रखा है जिसमें कुछ पानी रखा गया है। शंक्वाकार बर्तन, इसमें पानी रखा गया है। इस पानी को एक बेलनाकार बर्तन में रख दिया गया है, इस पानी को एक बेलनाकार बर्तन में रख दिया गया है। अब बेलनाकार बर्तन में आंतरिक व्यास, शंक्वाकार बर्तन जिसका आंतरिक व्यास 10 सेंटीमीटर है, इसका आंतरिक व्यास 10 सेंटीमीटर दिया है। ऊंचाई कितना है? 24 सेंटीमीटर, ऊंचाई 24 सेंटीमीटर दी है। तो भरा है, पूरा पानी से भरा है। पानी को एक बेलनाकार बर्तन, इसका आंतरिक व्यास 20 सेंटीमीटर, जिसका आंतरिक व्यास 20 सेंटीमीटर दिया है, आ, में डाला जाता है बेलनाकार पात्र में। करा बेलनाकार पात्र में पानी की ऊंचाई क्या होगी? ऊंचाई पूछ रहा है। बेलनाकार पात्र में पानी की ऊंचाई मान लीजिए एच होगी। तो देखो इस, इस बर्तन से इस बर्तन में पानी गिराओगे तो जितना इस पानी का आयतन होगा उतना ही, उतने ही आयतन तक पानी की, पानी ऊपर बेलन में भरा जाएगा, उतना ही आयतन होगा। मान लीजिए इस, इसको इसमें गिराएंगे पानी यहाँ तक आता है, तो इसमें भरे पानी का आयतन, इसको जब इसमें गिराएंगे तो पूरा पानी इसमें चला जाएगा, तो इस, इसमें भरे पानी का आयतन बराबर इस, इसमें जितना पानी आता है उसका आयतन। तो मान लीजिए पानी के पानी का ऊंचाई एच है, तो देखो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार हो जाएगा इसका आयतन। देखो वन बाई थ्री, आप जानते हैं इसका आयतन होता है one by three pi r square. R कितना है? दस सेंटीमीटर व्यास है, त्रिज्या कितनी होगी? पांच स्क्वायर इंटू एच कितना है? चौबीस, बराबर क्या होगा? Pi r square h. Pi r कितना है? दस का स्क्वायर इंटू एच कितना है? एच नहीं मालूम, ऊंचाई ज्ञात करना मुझे। इसमें इसका सारा पानी इसमें गिरा दिया गया, तो इसमें जो पानी का आयतन है इस शंख के आयतन के बराबर होगा, क्योंकि शंख पूरा भरा हुआ है। देखो इसमें one by three pi pi cancel हो गया। अब यहाँ पे थ्री एट जा, तो आपका हो जाएगा फाइव स्क्वायर का मतलब twenty five into eight, two hundred equal to ten का स्क्वायर, सौ इंटू एच, तो एच इक्वल टू कितना होगा? दो, दो सेंटीमीटर ऊंचाई होगी। तो इस तरह से इसका जो आंसर आएगा दो सेंटीमीटर, है ना, ठीक है। तो आप इस तरह से हल करोगे। मैंने शंख में जो पानी भरा था पूरा पानी किसमें डाल दिया गया? बेलन में। बेलन में जहां जिस ऊंचाई तक पानी आया हो, इसमें भरे पानी का आयतन बराबर इसमें जितना पानी है उसका आयतन। तो ऊंचाई हमको नहीं मालूम थी, ऊंचाई मान लीजिए एच है, तो दोनों का, दोनों में इसकी शंख का आयतन बराबर इसमें भरे पानी का आयतन, दोनों को बराबर कर दिया तो इसकी ऊंचाई आ जाएगी। तो आयतन मतलब जितना स्पेस कवर करता है, है ना। तो इस तरह से आपका ये भी क्वेश्चन हो गया। अगला देखते हैं।
निम्नलिखित आंकड़ों का समांतर माध्य ज्ञात करना है। देखो समांतर माध्य कैसे ज्ञात करते हैं, समांतर माध्य ज्ञात करने का फार्मूला वैसे एक विचलन विधि होती है और एक सीधा जैसे फार्मूला है आपका समांतर माध्य ज्ञात करने का फार्मूला है। समांतर माध्य ज्ञात करने का फार्मूला जो होता है, देखिए समांतर माध्य कैसे ज्ञात करेंगे, समांतर माध्य बराबर होता है समांतर माध्य एक्स बार इक्वल टू होता है summation of F I X I by summation of F I. तो इसमें इस मेथड में ज़्यादातर भाग गुणा भाग करने में प्रॉब्लम हो जाती है बच्चों को, ज़्यादातर आपको प्रॉब्लम होगी, ज़्यादा समय लगेगा। तो अगर दूसरे मेथड का प्रयोग करते हैं, जैसे एक्स बार इसका यूज करते हैं A plus summation of F I D I, तो आपका मल्टीप्लिकेशन और आदि में जो ऑपरेशन है उसको करने में आसानी रहेगी। तो छोटे छोटे ऑपरेशन करने होंगे तो आसानी से कर लेंगे, तो ज़्यादा हम समझते हैं कि मेथड ज़्यादा बेटर है। तो देखते हैं कैसे करते हैं इसको। तो इसको करने के लिए हम सबसे पहले इसको करने के लिए सबसे हम पहले क्या करते हैं, इसको रखे हैं, इसकी एक सारणी बना लेते हैं, वर्ग अंतराल, ऐसे वर्ग अंतराल, इसके बाद इसका मध्यमान निकाल लेते हैं, मध्यमान, वर्ग अंतराल मध्यमान, इसको ऐसे वर्ग अंतराल, देखो वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल मध्यमान बारंबारता, बारंबारता। इसमें वर्ग अंतराल में टेन टू ट्वेंटी दिया है, ट्वेंटी टू थर्टी दिया है, थर्टी टू फोर्टी गिवन है, फोर्टी टू फिफ्टी गिवन है, फिफ्टी टू सिक्सटी गिवन है, सिक्सटी टू सेवेंटी दिया है। इसका मध्यमान ज्ञात करने के लिए दोनों को ऐड करके हाफ कर देते हैं। थर्ड इसको ऐड करेंगे बीस, थर्टी, टेन प्लस ट्वेंटी, हाँ हाफ करेंगे फिफ्टीन हो जाएगा, इसको करेंगे ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, दोनों को ऐड करके इसको थर्टी फाइव, अब आपका अंतर टेन का आ गया तो टेन को ऐड करते जाएंगे, forty five, fifty five, sixty five. अब इसमें अब जो आपको बारंबारता दी है, फ्रिक्वेंसी जो दी है, है ना, फ्रिक्वेंसी दी है टू, सेवन, ट्वेल्व, फिफ्टीन, ठीक है, एट, सिक्स लास्ट में दी है। तो हम इसका आ, क्या करते हैं, विचलन। देखो इसका मान लेते हैं कल्पित माध्य, कल्पित माध्य, कल्पित माध्य मानते हैं ए, कल्पित माध्य ए इक्वल टू मान लिया, इसमें से कोई मान लेते हैं जो मध्य का रहता है, जैसे फोर्टी फाइव ले लिया, फोर्टी फाइव कल्पित माध्य फोर्टी फाइव ले लिया, तो डी विचलन, डी इक्वल टू होता है एक्स माइनस, इसको पढ़ते हैं x, x i, x i minus a. देखो एक्स आई आपका पंद्रह है, उसमें से ए घटाएंगे तो पंद्रह माइनस ए कितना आएगा, डी इक्वल टू होगा पंद्रह माइनस ए कितना है फोर्टी फाइव, इक्वल टू हो जाएगा माइनस थर्टी, ठीक है, माइनस थर्टी हो जाएगा, है ना। और दूसरा ट्वेंटी, एक्स आई कितना है twenty five, twenty five minus forty five, x i दिया है ना, twenty five minus forty five equal to minus twenty. फिर है thirty five minus forty five equal to minus ten. ऐसे ही forty five minus forty five equal to zero, x i forty five है, fifty five x i minus forty five equal to ten. ऐसे ही sixty five, x i sixty five है, sixty five minus forty five equal to twenty. अब इसको लिखेंगे F I D I, F I D I, F I D I, इसको एफ आई डी आई, आपका डी आई है एफ आई है, इसको बोलेंगे एफ आई, एफ आई माने बारंबारता फ्रिक्वेंसी, तो आपका होगा minus six minus sixty, F I का डी आई में मल्टीप्लाई करेंगे, minus one hundred forty minus one hundred twenty zero, ये आपका फिफ्टीन है, फिफ्टीन टेन जा फिफ्टीन का जीरो हो गया, फिफ्टीन का जीरो, फिफ्टीन, एट का एट्टी और सिक्स का वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी कैंसिल हो गया, देखेंगे तो इसको ऐड करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी ट्वेंटी कैंसिल हो गया, और minus one hundred eighty plus minus sixty minus two hundred plus eighty minus one hundred, आपका summation of F I D I हो जाएगा equal to minus one hundred twenty, ठीक है। अब आप जानते हो समांतर माध्य का फार्मूला मैंने बताया था, समांतर माध्य का फार्मूला बताया था x i equal to x bar equal to a plus कल्पित माध्य summation of F I D I by summation of F I. तो ए कितना है ये आपका है forty five plus summation of F I D I minus one hundred twenty by summation of F I seven two nine nine twelve twenty one, twenty one fifteen आपका हो जाएगा थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स एट, ये फोर्टी फोर आपका समेशन ऑफ एफ आई हो गया फिफ्टी, तो फिफ्टी बाई फिफ्टी कर देंगे तो फोर्टी फाइव माइनस इसको ऐड कर देंगे minus two point four equal to forty five point zero two point four से डिवाइड माइनस करेंगे तो six two six two four forty two point six आ जाएगा, फोर्टी टू पॉइंट सिक्स इसका हो जाएगा, ये समांतर माध्य हो जाएगा। इस समांतर माध्य ज्ञात करने का फॉर्मूला ये, और ऐसे ही ज्ञात करना है संरेख के का मान ज्ञात कीजिए, बिंदु संरेख है तो संरेख का फार्मूला भी बताया था मैंने, इसी टाइप का क्वेश्चन मैंने बहुविकल्पी में भी दिया था, तो ये आपको उसी तरह से करना है, के की वैल्यू याद करना है जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ इसको। तो हम नेक्स्ट पे चलते हैं। अभी मैंने ए और बी के बीच संबंध ज्ञात किया था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो इसका फार्मूला होता है, आप जानते हो कि संरेख है, संरेख का मतलब होता है, ध्यान देंगे, संरेख का मतलब तीन बिंदु संरेख होने का मतलब यह है कि तीन बिंदु एक ही रेखा में है, तो इनको मिलाने पर आप देखोगे तो कोई एरिया कवर नहीं होगी। अगर तीन बिंदु असंरेख होते तो एरिया कवर हो जाती, तो एरिया कवर होने का मतलब एरिया आता, लेकिन संरेख है तो एरिया क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। तो जीरो हमको देखो, ये आपको ट्रायंगल, एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने के लिए फार्मूला जो है गिवन है, एरिया ऑफ ट्रायंगल ज्ञात करने के लिए जो गिवन फार्मूला है वो है area of triangle, triangle equal to, चूंकि संरेख है, ये तीनों बिंदु संरेख है इसलिए area of triangle, triangle equal to zero होगा। एरिया ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला होता है one by two x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two equal to zero. तो देखो यहाँ पे x one y one x two y two x three y three, तो देखो यहाँ पे x one equal to zero होना चाहिए, तो वन बाई टू उधर चला गया मान लीजिए, तो एक्स वन बचेगा y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two equal to zero होना चाहिए। तो एक्स वन कितना दिया है टू, वाई टू की वैल्यू के माइनस वाई थ्री, तो minus minus three plus x two, x two value four दी है, तो यह वाई थ्री, वाई थ्री कितनी है minus three, y three minus y one कितना है minus one, three minus plus x three, x three कितना दिया है six, x y one minus y two, तो three minus k equal to zero. तो देखो यहाँ पे टू के प्लस सिक्स है ना, minus twenty four plus eighteen minus six k equal to zero, तो टू के माइनस सिक्सटीन के माइनस फोर के माइनस फोर के हो गया। और देखो eighteen plus six twenty four, twenty four minus twenty four तो जीरो हो जाएगा, equal to zero, k equal to zero हो गया, के की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, ठीक है। अगर के इक्वल टू जीरो है तो क्या है, तीनों भी संरेख है, के इक्वल टू जीरो होना चाहिए। अगला देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। इसमें सारे क्वेश्चन फोर मार्क्स के हैं, इसके पहले वाले शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन थे, very short answer type question थे, जिसमें दो नंबर के सभी क्वेश्चन थे। अब अगले क्वेश्चन है, सारे फोर टाइप फोर मार्क्स के क्वेश्चन है। ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि रैखिक समीकरण युग्म two x plus y minus six equal to zero, four x minus two y minus four equal to zero संगत है। यदि ऐसा है तो ग्राफी विधि द्वारा हल कीजिए। तो पहले हमको देखना, अभी भी संगत असंगत का क्वेश्चन बताया था मैंने। संगत का मतलब होता है कि अगर जैसे अगर प्रतिच्छेदित करते हैं, देखो अभी मैंने बताया था अगर प्रतिच्छेदित करेंगे, रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद करेंगी तभी संगत होंगे, है ना, समांतर होंगी संगत नहीं होंगे, लेकिन अगर संपाती है तब भी संगत होंगे। तो सा, सारी कंडीशन बताई गई है, तो उसको ग्राफ विधि से देख लेंगे। ग्राफ है ना, आपने पढ़ा है ग्राफ विधि, एक्स वन वाई वन का इस पर ग्राफ बनाया नहीं सकता, इसलिए इस क्वेश्चन को हम बता नहीं सकते इस पे, है ना। तो ग्राफ आपको बताया गया कैसे नाइन्थ में भी टेंथ में भी कैसे ग्राफ बनाना है, दोनों रेखाओं का ग्राफ बनाएंगे। मान लीजिए दोनों रेखाओं का ग्राफ बनाएंगे, अगर दोनों रेखाएं समांतर आती हैं तो असंगत हो जाएंगी। अगर ग्राफ खींचते हैं, अगर दोनों क्या हो जाएंगे, ग्राफ खींचने पर अगर दोनों रेखाएं परस्पर एक जगह काटेंगी एक दूसरे को, तो क्या हो जाएंगी, संगत हो जाएंगी। अगर एक ग्राफ खींचने पर दोनों रेखाएं एक ही जगह पड़ जाएंगी, दोनों एक ही जगह पड़ जाएंगी, तो क्या हो जाएंगी, संगत तब भी हो जाएंगी, ठीक है। तो इसका ग्राफ खींच लेंगे। अगला देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं के वर्गों का योग। दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या के आठ गुना है, बड़ी संख्या का आठ गुना है। देखो इसमें आठ गुना है, दो संख्याओं के वर्गों का अंतर, छोटी संख्या मान लीजिए एक्स है, माना छोटी संख्या क्या है, माना छोटी संख्या, माना बड़ी संख्या है, माना बड़ी संख्या, बड़ी संख्या एक्स है, छोटी संख्या वाई है, ठीक है। तो कह रहा है कि छोटी संख्या का वर्ग वाई स्क्वायर, पहली शर्त के अनुसार, पहली शर्त के अनुसार दिया है, पहली शर्त के अनुसार जो बड़ी छोटी संख्या का वर्ग वाई स्क्वायर इक्वल टू क्या दिया है, छोटी संख्या का वर्ग वाई स्क्वायर इक्वल टू दिया है पहली शर्त के अनुसार दिया है, देखो पहली शर्त के अनुसार माना बड़ी संख्या क्या है, क्या होगा? माना बड़ी संख्या, माना बड़ी संख्या x है तथा छोटी संख्या क्या है, छोटी संख्या y है, है ना। तो बड़ी संख्या छोटी संख्या को पहली शर्त के अनुसार, प्रथम शर्त के अनुसार अनुसार क्या है, छोटी संख्या का वर्ग वाई स्क्वायर इक्वल टू बड़ी संख्या के आठ गुने के बराबर है, यक्स का आठ गुना, जो छोटी संख्या का वर्ग माने y का वर्ग बड़ी संख्या x के आठ गुने के बराबर है, ऐसा दिया है। दोनों संख्या याद कीजिए और उनका अंतर ध्यान देंगे, उनका अंतर आपको गिवन है, उनका अंतर दिया है एक सौ अस्सी दिया है, उनका अंतर दिया आपको एक सौ अस्सी। माना बड़ी संख्या यक्स है तथा छोटी संख्या क्या है, y है, है ना। प्रश्नानुसार बड़ी छोटी संख्या का वर्ग y square बड़ी संख्या x के आठ गुने के बराबर है, x के आठ गुने के बराबर है, ठीक है। तो y square दूसरी शर्त के अनुसार उनका अंतर, अंतर माने बड़ी में छोटी घटाने पर, बड़ी क्या है एक्स स्क्वायर माइनस वर्गों का अंतर है, इनके वर्गों का अंतर, बड़ी संख्या का वर्ग माने छोटी सी इक्वल टू एक सौ अस्सी दिया है, है ना। तो समीकरण अब देखो ये समीकरण एक ले लो, इसको समीकरण दो, समीकरण दो में, समीकरण दो में y square equal to eight x रखने पर, तो रख दो एट एक्स का मान, तो x square minus y square equal to क्या एक सौ अस्सी है ना, तो एक्स स्क्वायर माइनस वाई जगह क्या रखोगे एट एक्स इक्वल टू एक सौ अस्सी, तो x square minus eight x minus एक सौ अस्सी बराबर जीरो कर दो, माइनस एक सौ अस्सी बराबर जीरो, तो एक्स स्क्वायर माइनस, देखो आप जानते हो कि एटीन टेन जा, eighteen minus eight, eighty minus ten, eighteen minus ten x minus one hundred eighty equal to zero, ठीक है।
तो x square minus eighteen x plus ten x minus one hundred eighty equal to zero. तो एक्स कॉमन करोगे x minus eighteen plus ten common करोगे x minus eighteen equal to zero. तो एक्स कॉमन होगा x minus eighteen x plus ten equal to zero. तो इसका मतलब एक्स इक्वल टू क्या हो गया एट्टीन, है ना। तो आपकी एक्स इक्वल टू एट्टीन हो गया। तो अगर एक्स इक्वल टू एट्टीन लेते हो तो y square, y square equal to क्या होगा, y square equal to eight x था ना, यहाँ एक्स का मान रख दो तो वाई स्क्वायर हो जाएगा एट इंटू एक्स का मान एट्टीन, तो y square equal to one hundred forty four, तो वाई का मान कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है, वाई का मान, वाई का मान ट्वेल्व हो गया। तो बड़ी संख्या अठारह है, छोटी संख्या बारह है, इसका आंसर आ गया। ये आपका क्वेश्चन है, व्यवहारिक क्वेश्चन है द्विघात समीकरण का। ये व्यवहारिक क्वेश्चन है द्विघात समीकरण का। कैसे हल करेंगे, जैसा कि मैंने बताया है ना, जैसा कि मैंने उसके हिसाब से मानते जाएंगे। अगला देखो, करा है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर छह सेंटीमीटर त्रिज्या के एक संकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से एक स्पर्श रेखा की रचना कीजिए, उसकी लंबाई माप कर लिखिए। देखो इसमें आपको रचना करना है, कंस्ट्रक्शन का है इसमें। ये आपको जो क्वेश्चन है कंस्ट्रक्शन दिया है, ऐसे दिया है। एक आपका वृत्त है चार सेंटीमीटर खींच लेना है, दूसरा छह सेंटीमीटर का वृत्त आपको खींच लेना है, छह सेंटीमीटर जो त्रिज्या का वृत्त है उस पर कोई बिंदु ले लेना है पी, और इसके केंद्र से मिला देना है इसको, ठीक है, केंद्र से मिला देंगे। इसके बाद केंद्र से मिलाने के बाद क्योंकि इस पर स्पर्शी खींचना है इस बिंदु पी से, देखो चार सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्त पर छह सेंटीमीटर त्रिज्या के एक संकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से स्पर्श रेखा किस पे खींचना है, चार सेंटीमीटर वाले वृत्त पर खींचना है। तो हम क्या करेंगे, इसके केंद्र ओ से इसके जो आपका बाहर वाला वृत्त है छह सेंटीमीटर का, दोनों संकेंद्रीय माने एक ही केंद्र है दोनों का, ये चार सेंटीमीटर का है छह सेंटीमीटर का, लेकिन केंद्र दोनों का एक ही है। तो हम क्या करेंगे, इसके केंद्र और बाह्य जो वृत्त है छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाला जो वृत्त है उसके किसी बिंदु पी से इसको मिला देंगे, उसके बाद इसका लंबार्धक खींच लेंगे, इसका लंबार्धक खींच लेंगे, है ना, इसका लंबार्धक खींच लेंगे। इसके बाद अब ये लंबार्धक ओबी का लंबार्धक खींचने के बाद इसको केंद्र मान करके, मान लीजिए सी है, इसको केंद्र मान करके हम एक वृत्त खींचेंगे सीओ त्रिज्या से, है ना, जो कि इस वृत्त को जो चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त है उसको कहीं ना कहीं काटेगा। मान लीजिए ए और बी पर काटता है, इसको पी से मिला देंगे, पी ए और पी बी, और जैसा करते जाएंगे वैसा लिखते जाएंगे, दो स्पर्शी खिंच जाएगी, ठीक है। अगला देखो, देखिए दो खंभे जिनकी ऊंचाइयां छह मीटर और ग्यारह मीटर हैं, एक समतल भूमि पर खड़े हैं। यदि इनके पाद बिंदुओं के बीच की दूरी बारह मीटर है तो इनके ऊपरी सिरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो इसमें देखना है, देखो आ, इसे आपका इसका ऊंचाई और दूरी का क्वेश्चन है, है ना, ऊंचाई और दूरी का। इसके बाद आपके लॉन्ग क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। तीसरा है छह नंबर का। तो इस तरह से इसमें देखो, ऐसे देखो ये आपका क्वेश्चन है, सुनो ये आपका क्वेश्चन है ऊंचाई और दूरी का, है ना। ऊंचाई और दूरी का क्वेश्चन ऐसे है, ध्यान देंगे, ऊंचाई और दूरी का ऐसे दिया है, ऊंचाई और दूरी का क्वेश्चन है। देखो देखो ऊंचाई और दूरी का क्वेश्चन है, ऐसे है, ऐसे इसको ऐसे देखो छह मीटर और ग्यारह मीटर ऊंचे, ये समतल भूमि पर खड़े हैं, छह मीटर और ग्यारह मीटर, इसको ए बी और बी सी डी छह मीटर और ग्यारह मीटर, ऐसे दो खंभे हैं और इनके बीच की दूरी बारह दी है, इनके बीच की दूरी बी डी बारह दी है, तो ये पूछ रहा है ए सी की दूरी पूछ रहा है। तो हमें क्या करना है, देखो ये आपका छह है, ये ग्यारह है, ग्यारह है, तो ये आपका पांच बचेगा, ऊपर वाला कितना बचेगा पांच, और ये कितना दिया है बारह दिया है, तो इनके बीच की दोनों कह रहा है कि इनके बीच की दूरी, इनके सिरों के बीच दूरी निकालना है, तो बारह का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर करेंगे सत्रह हो जाएगा, ठीक है, ऐसे करना है। और किसी स्कूल की कक्षा एक्स की बारह इक्यावन लड़कियों की ऊंचाइयों का एक सर्वेक्षण किया गया और निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त किए गए, जैसा कि दिया एक सौ चालीस से कम दिया, इसमें एक सौ चालीस से कम, देखो एक सौ चालीस से कम, ध्यान देना, इसमें दिया एक सौ चालीस से कम, ऐसे बनाएंगे इसको। देखिए इसका जो वर्ग अंतराल, ये आपका समांतर माध्य का क्वेश्चन है, माध्यिका याद करनी है, ठीक है। तो माध्यिका कैसे याद करेंगे, ये भी चार नंबर का ही क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे तो इस तरह से देखो, समांतर माध्य ज्ञात करना है, समांतर माध्य जो पहले ज्ञात है, एक्स वाई का मान ज्ञात करना है। अब हम आते हैं लॉन्ग क्वेश्चन पे, ये समांतर माध्य के क्वेश्चन है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। ये समांतर माध्य के क्वेश्चन जैसा कि माध्यिका ज्ञात करनी है दोनों में, तो हम अब आते हैं लॉन्ग क्वेश्चन पे। लॉन्ग क्वेश्चन कुछ दिए हैं, देखो थ्री का और इस तरह से फोर का और फाइव का, ये जो छह छह नंबर का क्वेश्चन है कैसे करना है, ठीक है। एक क्वेश्चन है देखो दिया है, इसमें क्वेश्चन दिया है ten by x plus y, ten by x plus y कैसे करना है देखो, देखिए यहाँ पे ten by x plus y, ten by x plus y plus क्या दिया two by x minus y equal to four. दूसरा क्या दिया fifteen by x plus y है ना, माइनस फाइव बटे x minus y equal to दिया है आपको माइनस टू दिया है, गिवन है। तो ध्यान देंगे, देखो इसमें करना क्या है मुझे कि गुणांकों को बराबर कर लेना है। देखो इसके हर दोनों के सेम है, देखो इसके पहले समीकरण में पहले पद का हर बराबर है, दूसरे समीकरण दूसरे पद का समी, हर बराबर है, तो हमको केवल अंश को बराबर कर लेना है। देखो कैसे करेंगे, इसमें फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें टू का, समीकरण एक में फाइव का कर देंगे, समीकरण टू में समीकरण टू में टू का गुणा कर देंगे, तो आपको देखो ये आपका दूसरा पद इक्वल हो जाएगा, दूसरे पद के अंश इक्वल हो जाएंगे। तो समीकरण एक गुणे क्या करेंगे, समीकरण एक गुणे पांच तथा समीकरण दो गुणे समीकरण दो गुणे कितना कर देंगे, पांच कर देंगे, तो क्या जाएगा टेन बटे एक्स प्लस वाई, यहाँ पे गुणा कर देंगे तो कितना जाएगा फाइव, पचास बटे एक्स प्लस वाई, पचास बटे एक्स प्लस वाई, पचास बटे क्या लिखेंगे, पचास बटे एक्स प्लस वाई है ना, प्लस दस बटे x minus y equal to twenty. ऐसे इसमें भी कर देंगे, दो का गुणा इसमें कर देंगे, तीस बटे एक्स प्लस वाई है ना, माइनस दस बटे x minus y equal to.
टेक्निकल इशू के कारण थोड़ा सा दो तीन मिनट प्रॉब्लम हुई, बाकी आप आगे देखते हैं। बाकी आप देखिए इसमें मैं यही बता रहा था क्वेश्चन आपको। क्वेश्चन नंबर जो भी क्वेश्चन चल रहा था आपका, क्वेश्चन चल रहा था ये क्वेश्चन आपका ten by x plus y by two by x minus y equal to four, fifteen by x plus y minus five by x minus y equal to minus two. तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, है ना। ये क्वेश्चन मैंने आपको, आपका जो क्वेश्चन है
बाकी नेक्स्ट पार्ट में।
बाकी नेक्स्ट पार्ट में हम मिलते हैं आपसे, ठीक है, अगले पार्ट में।